ओम्शान्ती, 1-10-75 अव्यक्तवानी स्वयम संतुष्ट होने तथा दूसरों को संतुष्ट करने की विधी, सर्वको संतुष्ट करने वाले, पावर्फुल स्टेज पर खडा करने वाले, आसुरी संसकारों को मिटाने वाले, शिव बाबा संगम्युगी वस्चों के प्रती आपको अपना संगम युगी और भविश्य स्वरुप स्पष्ट दिखाई देता है, फ्यूचर स्पष्ट दिखाई देने से पुरुशार्थी भी ठीक होता है, अन्तिन स्वरुप है ही महाकाली का, अर्थात आसूरी संसकारों को समाप्त करने वाला, इसलिए आपको सदा स्मृती में रखना है कि मैं महाकाली स्वरुप हूँ, इसलिए आप में अब कोई भी आसूरी संसकार नहीं रहना चाहिए, आपनी मित्त बनों, आत्माउं को सदा यह अटेंशन रहना चाहिए कि मैं तीवरपुर्शार्थ करूँ, क्या है, जो कर्म मैं करूँगा, मुझे देख दूसरे भी वैसा ही करेंगे, यह तो मध्यम पुर्शार्थ का स्लोगन है, तीवरपुर्शार्थ का स्लोगन है, जैसा संकल्प मैं करूँगा, मेरे संकल्प का वैसा ही वातावरण बनेगा, संकल्प का भी आधार वातावरण पर और वातावरण का आधार पुर्शार्थ पर जो संकल्प करेंगे उसे सबी फॉलो करेंगे कर्म तो मोटी बात है लेकिन संकल्प पर भी अटेंशन संकल्प को हल्की बात नहीं समझना क्योंकि संकल्प है बीच, संकल्प रुपी बीच कमजोर होगा, तो कभी भी पावर्फुल फल अनुभव नहीं होगा, एक संकल्प का भी व्यर्थ जाना यह भी एक भूल है, जैसे वानी में हुई भूल महसुस होती है, वैसे ब्यर्थ संकल्प के भी भूल महसुस होनी चाहिए, जब ऐसी चेकिंग करेंगे, तब ही आप आगे बढ़ सकेंगे, नहीं तो निमित बनने का जो चांस मिला है, उसका लाब उठा नहीं सकेंगे, अब तो गूय महिन पूर्शार्थ होना चाहिए, अब मोटे पूर्शार्थ का समय समाप्त हो गया, कर्म और बोल में गल्तियों का होना यह है बच्पन, अब वानप्रस्ती का पूर्शार्थ होना चाहिए, अब भी अगर बच्पन का पूर्शार्थ करते रहे, तो लक अर भग्य की लोटरी को गवा देंगे। कभी हरशीत, कभी उदास, कभी तीवर पूर्शात और कभी मध्यम पूर्शात का होना। यह कोई विशेश आत्मा की निशानी नहीं। यह तो साधारन आत्मा हुई। अब तो आप सभी में विशेश न्या अपन होना चाहिए। तो अपनी पावरफुल स्मृती से कमजोर आत्माओं की स्तिती को भी पावरफुल बना दो। संतुष्ट न होने के कारण सर्विस रुकी हुई है। तो अब यह भी स्लोगन याद रखो। संतुष्ट रेना भी है और सबको संतुष्ट करना भी है। समझां अच्छा। ओम श्यंटी